Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम बनाएंगे besan ki barfi. यह बहुत ही आसानी से बन जाती है और इसको बनाने में कोई भी झंझट नहीं है। Besan ki barfi बनाने के लिए हमने लिया है एक कटोरी बेसन और जितना हम बेसन लेंगे उसका आधा कटोरी हमें घी लेना है ताकि हमारी क्वांटिटी बिल्कुल सही रहे और हमारी मिठाई ख़राब ना बने। तो ये हम आधा कटोरी घी डाल देंगे और जैसे घी मेल्ट हो जाए हम इसमें बेसन डाल देंगे और इसको हमें भूनना है बिल्कुल लो फ्लेम में और इसको भूनते रहेंगे, बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है वरना बेसन हमारा जल जाएगा। बेसन को भूनते भूनते दो तीन मिनट हो चुके हैं। गैस का फ्लेम हमें बिल्कुल लो रखना है और साथ ही में हम एक पैन रख लेंगे और उसमें एक कटोरी चीनी डालेंगे, आधा कटोरी पानी डालेंगे और इसको हम अच्छे से पका लेंगे मीडियम या लो फ्लेम में और इसकी हम एक तार की चाशनी तैयार करेंगे। और साथ में बेसन भी हमारा भून रहा है। ये देखिए पहले बेसन हमारा ऐसा था और चार पाँच मिनट के बाद ये देखिए ऐसा हो गया हमारा बेसन, थोड़ा सा लिक्विड फॉर्म में आने लगा है। घी ने कढ़ाई छोड़ दी है। साथ ही में ये देखिए हमारी चाशनी बनकर रेडी हो चुकी है और ये देखिए मैं दिखा रही हूँ एक तार ये बन रहा है। तुरंत हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे, हमें इससे ज़्यादा इसको नहीं पकाना है। सात आठ मिनट के बाद ये देखिए बेसन से बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है और इसी से हमको पता भी चल जाता है कि हमारा बेसन भुन चुका है। अब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। मैं इसमें थोड़ा सा हल्दी डाल रही हूँ ताकि बर्फ़ी का कलर और भी अच्छा आए खिलकर। आप हल्दी की जगह फूड कलर भी ऐड कर सकते हैं। अब हम इसमें चाशनी डालेंगे थोड़ा-थोड़ा करके और इसको चलाते रहेंगे। इसको हमें बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है, फटाफट हमें अपने हाथ चलाने हैं और इसको मिक्स कर देना है अच्छे से। ये देखिए besan ki barfi का मिक्सचर बिल्कुल अच्छे से रेडी हो चुका है, देखने से ही पता चल रहा है। अब हम तुरंत इसको एक प्लेट में खाली कर लेंगे वरना ये इसी में जम जाएगा। मैंने प्लेट को घी से ग्रीस कर लिया है।
मिक्सचर हमारा सही बना है कि नहीं बर्फ़ी के लिए, इसको आप चेक भी कर सकते हैं। ये देखिए थोड़ा सा हमने बेसन उंगलियों पर घुमा लिया है और ये चिपकेगा नहीं, तो इसका मतलब हमारी बर्फ़ी का जो मिक्सचर है बिल्कुल सही बना है, परफेक्ट बना है और ये आराम से बर्फ़ी इसकी बन जाएगी। अब इसको हम खाली कर लेते हैं और अच्छे से फैला लेंगे प्लेट में। अब हम इसको अच्छे से प्लेन कर लेंगे और इसमें थोड़े से हम ड्राई फ्रूट्स से इसको डेकोरेट कर सकते हैं, चाहे तो बिना ड्राई फ्रूट्स के भी हम इसको रख सकते हैं। अब इसको हम एक दो घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। एक घंटे के बाद मैं देखिए आपको ये काट के दिखा रही हूँ और ये बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही अच्छा बना है, देखने से ही पता चल रहा है और खाने में भी ये बहुत ही स्वादिष्ट बना है। तो दोस्तों आप इसको दो तीन घंटे के बाद इसको काटिएगा, क्योंकि मुझे वीडियो में दिखाना है, तो इसलिए मैं एक घंटे के बाद ही इसको कट करके आपको दिखा रही हूँ। अच्छे से सेट हो जाए दो घंटे के बाद तब आप इसको काट सकते हैं। दो घंटे तक ये आराम से सेट हो जाएगा। तो दोस्तों देखा आप लोगों ने कितनी अच्छी और कितनी स्वादिष्ट besan ki barfi बनी है। एक बार अगर आप besan ki barfi घर में बनाकर खाएंगे तो आप बाहर की मिठाइयाँ खाना तो बिल्कुल भूल जाएंगे। तो दोस्तों अगर आपको मेरे besan ki barfi की रेसिपी पसंद आई है तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, शेयर करें। फिर मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye, stay home, stay safe, take care और सभी को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं।